दोस्तों, आज के एपिसोड में मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ DANDRUFF दूर करने का घरेलू नुस्खा, जो आपकी DANDRUFF की प्रॉब्लम को पूरी तरह खत्म कर देगा। दोस्तों, DANDRUFF क्या होता है? DANDRUFF हमारे सिर के स्किन के रूखे हो जाने पर वहां इकट्ठे होने वाली डेड स्किन का छोटे छोटे टुकड़ों में झड़ना ही है। जब सिर पर बहुत ज़्यादा डेड स्किन सेल्स बनने लगते हैं और इतनी ज़्यादा क्वांटिटी में झड़ने लगते हैं कि बालों में और बालों के नीचे झड़कर कपड़ों पर दिखाई देने लगता है, तो ये DANDRUFF या रूसी के रूप में पहचाना जाता है। दोस्तों, DANDRUFF होने के जो मेन रीजंस होते हैं वो है काफ़ी ड्राई स्किन होना, कई कई दिन तक सिर और बाल ना धोना, तेज केमिकल्स वाले शैम्पू बहुत ज़्यादा यूज़ करना, सोराइसिस होना, एक्जिमा होना, सिर में फंगल इन्फेक्शन होना और हेयर केयर प्रोडक्ट्स में यूज़ होने वाले केमिकल से रिएक्शन होना। इन सभी में जो सबसे ज़्यादा कॉमन रीज़न है वो है ड्राई स्किन। दोस्तों, DANDRUFF का एक बहुत अच्छा और बहुत इफेक्टिव इलाज पॉसिबल है मुल्तानी मिट्टी से। मुल्तानी मिट्टी बालों के लिए हमेशा से घरों में यूज़ की जाती रही है, लेकिन मॉडर्न लाइफस्टाइल में हमने इसे यूज़ करना छोड़ दिया है या फिर बहुत कम कर दिया है। मुल्तानी मिट्टी ना सिर्फ बालों से DANDRUFF को पूरी तरह खत्म करती है, बल्कि सॉफ्ट, सिल्की और शाइनी भी बनाती है। अब देखते हैं मुल्तानी मिट्टी को DANDRUFF के लिए यूज़ कैसे करना है। आपको अपने बालों की लंबाई के हिसाब से मुल्तानी मिट्टी लेनी है। इसे एक बड़े प्याले में रात भर भीगने के लिए रख देना है। ये रात भर में काफी पानी सोख लेगी। एक मुट्ठी मुल्तानी मिट्टी को करीब एक लीटर या उससे भी थोड़े ज़्यादा पानी में भिगो लेना है। सुबह इसका पानी निकाल लीजिए। अब इसमें एक चम्मच एलोवेरा जूस और एक चम्मच नींबू का रस अच्छी तरह मिला लीजिए। अगर आपके घर में एलोवेरा का पौधा है तो आप फ्रेश जूस यूज़ कीजिए, वो बेस्ट होगा, वरना आप पतंजलि एलोवेरा जूस भी यूज़ कर सकते हैं। अब आपको ये मुल्तानी मिट्टी सिर के स्किन और पूरे बालों में लगा लेनी है। जिस तरह आप कोई भी हेयर पैक लगाते हैं या फिर पूरे बालों में मेहंदी लगाते हैं, उसी तरह इसे लगाना है। अब इसे सिर्फ 20-25 मिनट के लिए लगा रहने दीजिए। फिर सादा पानी से सिर और बालों को ठीक उसी तरह से धो लीजिए जिस तरह आप सिर और बालों में लगी मेहंदी धीरे धीरे बिना साबुन और शैम्पू के ही धोकर पूरी तरह निकाल देते हैं। पहले ही यूज में आपका DANDRUFF काफी हद तक कम हो जाएगा। आप इसे एक दिन छोड़कर एक दिन यूज कर सकते हैं। इस तरह इसे तीन चार बार यूज करने से ही आमतौर पर DANDRUFF पूरी तरह खत्म हो जाता है। फिर आप इसे हफ्ते में या पंद्रह दिन में एक बार यूज कर सकते हैं। जब आपको DANDRUFF से पूरी तरह छुटकारा मिल जाए तब आप चाहें तो महीने में एक बार यूज़ करते रहें तो आपके बाल हमेशा DANDRUFF फ्री भी रहेंगे, सॉफ्ट, सिल्की और शाइनी भी रहेंगे।
तो दोस्तों ये थी आज की जानकारी। ऐसे ही और हेल्थ के वीडियोस देखते रहने के लिए आज ही हमारा चैनल सब्सक्राइब करें।